हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा पोटेशियम आयोडाइड। जो ये पोटेशियम आयोडाइड पाउडर आता है ये पशु में क्या काम करता है, किस तरह की यदि दिक्कतें पशु में हो जाती हैं तो इस पोटेशियम आयोडाइड पाउडर का प्रयोग करके पशु को ठीक किया जाता है। वैसे पोटेशियम आयोडाइड पाउडर पशुओं के लिए एक रामबाण पाउडर है, चाहे पशु हो चाहे मनुष्य हो। पोटेशियम आयोडाइड पाउडर का उपयोग बहुत ही तरह की मेडिकल स्टेज में या किसी तरह की क्रिटिकल स्टेज में इस पाउडर का प्रयोग करवाया जाता है। वैसे कई तरह की लिक्विड में आप आता है, आई ड्रॉप्स के अंदर भी इसकी मात्रा आती है। यानी पोटेशियम आयोडाइड पशुओं के लिए बहुत ज़्यादा रामबाण है। यदि किस तरह की डिजीज़ हो जाए तो इस पाउडर का प्रयोग किया जाता है। शॉर्ट में बताया जाएगा। चैनल पर नए आए सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन। बहुत इस तरह कमेंट्स आ रहे थे कि सर पोटेशियम आयोडाइड पाउडर पशु में कैसे प्रयोग करते हैं। यदि पशु में किसी भी तरह का यदि शरीर पर जो गांठ हो जाती है, यानी ट्यूमर, पशु के शरीर पर कहीं पर गांठ है, जैसे गर्दन के पास गांठ हो गई तो भी आप, या पशुओं के जिस प्रकार से शरीर पर गांठें हो गई हैं, या बार बार पशुओं के शरीर पर गांठें बन रही हैं, कई बार देखा होगा कि गांठ जो गर्दन के आसपास है वह बड़ी बनती रहती है, फूट जाती है, फिर बनती रहती है, तो आप उन पशुओं में आप इस पोटेशियम आयोडाइड पाउडर का उपयोग पशुओं में ज़रूर करवाना चाहिए। इसी तरह से यदि थनैला रोग हो गया पशुओं में, मेस्टाइटिस, वहाँ पर थन में यदि गांठ हो गई है तो भी आप इसका प्रयोग पशु में करवा सकते हैं। थनों के अंदर यदि गांठ हो जाती है तो इसका बहुत बड़ा रोल होता है। या कहूँ तो पशु के शरीर पर चाहे इंटरनल गांठ हो या बाहरी यदि किसी भी तरह की यदि गांठ हो जाए तो आप इस पाउडर का उपयोग अपने पशु में ज़रूर करवाना चाहिए। इसी तरह से पशु में कई बार आयोडीन की डेफिशिएंसी या कई इस तरह के जो रोग हो जाते हैं जिससे पशु के गले में सूजन आ जाती है, तो भी आप इस तरह के पाउडर का प्रयोग पशु में करवाया जाता है। आप देखो ये पाउडर मैंने बताया कि पोटेशियम आयोडाइड पाउडर है, महंगा ज़रूर आता है क्योंकि ये पोटेशियम आयोडाइड पाउडर होता है वह महंगा होता है, लेकिन इसका रिजल्ट बहुत अच्छा मिलता है। यदि आपके पशु में इस तरह की यदि दिक्कतें हैं, ट्यूमर या गांठों से संबंधित, या अदर कोई दिक्कत है थनैला से संबंधित, या अदर कोई इस तरह के रोग है जिसके अंदर पशुओं के शरीर में बार बार सूजन रहती है, तो आप इस पाउडर का उपयोग करके पशुओं को ठीक किया जाता है। इस पाउडर की डोज क्या होती है, जो बड़े पशु होते हैं, गाय भैंस हैं, उनमें आप पाँच ग्राम यानी पाँच ग्राम से ज़्यादा आप पर डे इसकी डोज नहीं दे सकते। पाँच ग्राम इसको आप गुड़ की डली के साथ मिला करके पशुओं को खिला देना है। इस तरह से पशुओं को चार दिन, जिस तरह से ये पाउडर आता है इसके अंदर बीस ग्राम ये पोटेशियम आयोडाइड आता है, जो सफ़ेद रंग का क्रिस्टलीय पाउडर आता है, सफ़ेद रंग का। तो ये आपको क्या करना है, पाँच ग्राम गुड़ की डली के साथ मिलाया, पशु को खिला दिया, लगातार चार दिन खिला दे, पशु में इस तरह की दिक्कतें देखने को नहीं मिलेंगी। इसी तरह से यदि जो छोटे हैं भेड़ बकरी हैं तो उनमें आप एक ग्राम एक ग्राम से ज़्यादा आपको नहीं देना है।
और ये पाउडर यदि पशु में जिस प्रकार से प्रेग्नेंट स्टेज में पशु में इस तरह की दिक्कत है तो भी इस पाउडर का प्रयोग किया जा सकता है, लेकिन इसकी डोज आपको ज़्यादा नहीं देनी है, इस बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना है। बहुत इस तरह कमेंट्स आते हैं कि सर ये पोटेशियम आयोडाइड जो पाउडर है वह हमें नहीं मिल पाता है। तो पोटेशियम आयोडाइड जो पाउडर आता है आपको कहीं पर भी जो ह्यूमन कैटेगरी के जो मेडिकल है वहाँ पर भी आपको मिल जाएगा, वेटरनरी मेडिकल स्टोर है या एजेंसीज है वहाँ पर भी आपको ये पोटेशियम आयोडाइड पाउडर आसानी से उपलब्ध हो जाता है। लेकिन पशु के लिए ये एक रामबाण पाउडर है, जितनी मैंने डोज बताई है उतनी ही आपको देनी है। तो ये वीडियो इसी के साथ आपको ये अदर भी कई रोगों में काम करता है। यदि आपको पूरी जानकारी लेनी है तो वेट पेट एंड कैटल पर पोटेशियम आयोडाइड के बारे में और भी जानकारी डिटेल से जाना है तो वहाँ पर जाकर के देख सकते हैं, वहाँ पर आप जाएँ। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालन वेटरनरी उनके साथ शेयर करें। इसी तरह की वीडियो आपको इस चैनल पर ऐसे मिलते रहेंगे, इसी तरह से वीडियो देखते रहे। Thanks, धन्यवाद।